क्या आप भी रेलवे स्टेशन पे, airport पे, मॉल में अपना मोबाइल चार्ज कर लेते हो? चार्जिंग स्टेशन बने होते हैं, airport पे भी बने होते हैं। वहाँ क्या होता है कि ऐसे किसी कंपनी का बैनर वगैरह लगा होता है, बहुत सारे वो पोर्ट होते हैं, वहाँ से आप लगा के अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। एक बहुत ही खतरनाक scam निकला है जिसमें अगर आप public places पे अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हो तो आपके अकाउंट से पैसे गायब हो जाते हैं। एक बहुत बड़ा उद्योगपति, उसने अपने फ़ोन को airport पे चार्ज में लगाया था और 16 लाख रुपए उसके फ़ोन से चले गए। एक ऐसी टीचर थी जिसने रेलवे स्टेशन पे अपने फ़ोन को चार्ज में लगाया और उसके 2 लाख रुपए गायब हो गए। 2 लाख, 13 लाख, 3 लाख, इस तरह से लोगों के फ़ोन में पैसे गायब हो रहे हैं जस्ट उनके पब्लिक चार्जर में लगाने से। आखिरकार ये चल क्या रहा है, इसके बारे में बात करते हैं। अगर आपका फ़ोन यूएसबी से कनेक्टेड होता है तो उसकी फाइल ट्रांसफ़र हो सकती है। उसके कॉम पोर्ट की मदद से, जो कम्युनिकेशन पोर्ट है उसकी फीचर की मदद से आपके फ़ोन में बहुत सारी चीज़ें इंस्टॉल हो सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें निकाली भी जा सकती हैं। सो बेसिकली बहुत ज़्यादा कंट्रोल पाया जा सकता है। और ये बात कोई नई नहीं है, ये एक बेसिक से बेसिक मोबाइल फ़ोन यूज़र भी जानता है। आपको अपने फाइल, अपने फ़ोन से अपने कंप्यूटर में कुछ डालना है तो आप डेटा केबल लगाते हो, फाइल ट्रांसफ़र से अपना कॉपी पेस्ट कर लेते हो, ईजिली हो जाता है। ये चीज़ तब नहीं होती जब आपका फ़ोन लॉक हो। कई केसेस में, कई फ़ोन में आपको अनलॉक करना पड़ता है। कई लोग अपने फ़ोनों को लॉक नहीं करते हैं, लेकिन बैंकिंग एप्लीकेशंस उसमें होती हैं। और कई लोग अननोन एपीके इंस्टॉल करने का ऑप्शन इनेबल रखते हैं जस्ट बिकॉज वो अपने फ़ोन में मोड गेम्स इस्तेमाल करते हैं। अगर आप करते हो या अपने पेरेंट्स के फ़ोन में आपने कोई मोड डाला हुआ है, कोई मोड गेम जेम्स वाला कुछ ऐसा कोई चीज़ डाली हुई है, तो अभी अपने पापा का फ़ोन लेकर, अगर उनको जानकारी नहीं है इतनी, उस वाले गेम को, उस मोड ऐप को प्लीज़ हटा दीजिए, क्योंकि ये सेफ नहीं है। इससे आप ही के घर का नुकसान होगा, आपके घर के पैसे जा सकते हैं। आपके पापा मम्मी को पता भी नहीं चलेगा उनके पैसे कहाँ चले गए, और बाद में पता चलेगा कि भाई उनके पैसे ऐसे चले गए, और बाद में तफ्तीश से पता चलेगा कि उनकी बेटे ने कोई मोड एपीके ऐसा कुछ डाला था। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करो। और ये सारी, ये वीडियो ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि नॉलेज मिले। जूस जैकिंग नाम की ये चीज़ है, जो scam है, ये चल रहा है। इसमें क्या होता है कि जो चार्जिंग स्टेशन होता है वहाँ पीछे आपको कुछ नहीं दिख रहा भाई यूएसबी पे क्या लग रहा है। अगर आप अपने फ़ोन को किसी लैपटॉप वगैरह से भी डेटा ट्रांसफ़र के लिए लगाते हो ना, तो भी आपका फ़ोन चार्ज होता रहता है, लेकिन साथ में डेटा भी जा रहा होता है। तो ये जो airport वगैरह पे जो स्कैमर्स होते हैं वो अपना ऐसा सिस्टम लगा देते हैं कुछ देर के लिए, जिससे जो भी लोग उसे चार्ज में लगाएगा उनके फ़ोन का डेटा ले सकें, या तो फोटो वीडियो जो भी आपके फ़ोन में है, या तो आपके बैंकिंग डिटेल्स, या तो और कोई मैलवेयर इंस्टॉल करा सकते हैं आपके फ़ोन में, तो बहुत दिक्कत हो सकती है। खुद Odisha Police ने भी ये चीज़ बात ये कही है, और हमारे यहाँ बैंक के जो SBI के जो अधिकारी वगैरह हैं वो बड़े-बड़े जितने भी, जैसे cyber सेल हो गया, उड़ीसा की पुलिस हो गई, और बहुत सारी जगहों की स्टेट की पुलिस हो गई, इवन दिल्ली पुलिस का भी एक ऐसा आया था, SBI का भी एक आया था कि अननोन चार्जर नहीं लगाने आपको।
उससे आपका डेटा वगैरह, ये सच बात है और ये बहुत ही सीरियस इशू है। हालाँकि ये कोई नया नहीं है, ये 2011 से चल रहा है, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। ये इतना ज़्यादा स्मार्ट हो गया कि आपके फ़ोन अगर लॉक भी हो, कुछ भी हो, तब भी ये चीज़ काम करती है। सो दैट मीन्स आपको करना ही नहीं है। तो करना क्या है? देखो भाई, अगर आपको चार्ज करना है तो अपना चार्जर कैरी करो। जी हाँ, अपना चार्जर कैरी करो, किसी के यूएसबी में मत लगाओ। किसी का जो एसी आउटलेट है ना, जैसे प्लग है, उसमें अपना चार्जर लगाओ, केबल लगा के फिर चार्ज करो, क्योंकि वहाँ से सिर्फ बिजली ही आ सकती है, उस सॉकेट में आपका डेटा नहीं जा सकता, और चार्जर तो आपका ही है, तो ट्रस्टेड चीज है। तो किसी भी के यूएसबी पोर्ट में मत लगाओ। और पता है यूएसबी पोर्ट में लगाने का और क्या रिस्क होता है, आपका फोन फट भी सकता है। अब इसमें बहुत सारे ज्ञानी बाबा आ जाएँगे जो ये बोलेंगे कि भाई ऐसे कैसे ऐसे कैसे फट जाएगा, ऐसे के फोन है क्या, बम थोड़ी है। मेरे दोस्त, कई बार ऐसे यूएसबी पोर्ट भी होते हैं जो मैल फंक्शन करने लगते हैं। उनका काम 5 वोल्ट देना है, लेकिन कई बार वो 220 वोल्ट भी देने लगते हैं, और मैंने ऐसा होते हुए देखा है। आपके फ़ोन में 220 वोल्ट जाएगी तो उसका चार्जिंग मैकेनिज्म तो तुरंत पिघल जाएगा, जल जाएगा, और जब शॉर्ट हो गया तो आपकी लिथियम आयन बैटरी बम बन के फट जाएगी। तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। अपने चार्जर पर ट्रस्ट करो, ओरिजिनल चार्जर इस्तेमाल करो। मैं नहीं कहता जो बॉक्स के साथ आता उसी का इस्तेमाल करो, बट अच्छे कंपनी का होना चाहिए और सेम रेटिंग का होना चाहिए। जैसे अगर आपका 5 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर है तो कोई भी अच्छी कंपनी का 5 वोल्ट का 2 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर ले लो, या 3 एम्पियर का, या जिस, जितने भी एम्पियर का आपका फोन चार्ज करता है। तो ये बात ध्यान रखना, तभी सेफ और सिक्योर रहोगे। गलती से कहीं भी रेलवे स्टेशन और ऐसी जगहों पे अपने फोन को चार्ज में मत लगाना, सेफ रहना चाहते हो तो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा शेयर कीजिए, ये वीडियो शेयर करने वाली होती है ताकि लोगों को ज़्यादा इसके बारे में जानकारी हो। अगर आपको Cyber सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप और भी लोगों को हैक होने से बचाना चाहते हो और आप ये देखना चाहते हो कि ये हैकिंग हो कैसे रही है, इसको रोका कैसे जाए, लोगों को बचाया कैसे जाए, इसके बारे में और जानकारी चाहते हो तो आप मेरा एथिकल हैकिंग कोर्स ले सकते हो। सिर्फ टू नाइनटी नाइन, दो सौ निन्यानवे रुपए का है, जो किसी भी इंसान को एथिकल हैकिंग सिखा सकता है, उसे Cyber सिक्योरिटी की फील्ड में और ज्यादा नॉलेजेबल बना सकता है। तो आप उसे ले सकते हैं डिस्क्रिप्शन से, और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ नहीं करना, बस बेल आइकॉन प्रेस करके सब्सक्राइब कर दो, कुछ नहीं। <laughs> और मैं आपके साथ जुड़ा रहूंगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.